Yo what's up guys, welcome back to megatechnics YouTube channel. तो गाइस आज हम बनाएंगे ये Proximity sensor. तो गाइस कोई भी ऑब्जेक्ट इसकी रेंज से बाहर जाएगा तो ये बजर करने लगेगा और लाइट भी है इसमें, लाइट भी जलेगी। तो गाइस ये है इसका Circuit Diagram. तो देखते हैं इसके डायग्राम में क्या क्या Components यूज हुए हैं। तो गाइस ये बजर है और यहाँ पे हमने एलईडी लगाई है और ये है B C five four seven collector base emitter और ये है कैपेसिटर फोर्टी सेवन यू एफ का और ये वाला इसका नेगेटिव वायर है और ये पॉजिटिव। और यहाँ पे लगाया हमने एक sensor I R sensor T S O one seven three eight और ये तीनों इसके वायर्स हैं और एक रेजिस्टेंस लगाया है वन फिफ्टी ओम का। तो गाइज ये है B C five four seven transistor और ये है वन फिफ्टी ओम का रेजिस्टेंस और ये है एक रेड कलर की एलईडी और ये है एक फोर्टी सेवन यू एफ का कैपेसिटर। इसमें वोल्ट आप कितने भी ले सकते हैं अपने हिसाब से, जितना भी आपको मिल जाए। और ये है T S O one seven three eight I R sensor, ये सेटअप बॉक्स ये टीवी में लगा होता है। और ये बज़र है, तो ये भी आपको आसानी से मिल जाएगा इलेक्ट्रॉनिक स्टोर पे। और इस पीसीबी बोर्ड पे हम ये Circuit Build करेंगे। तो गाइस सबसे पहले हमें अपना आईआर सेंसर लेना है और इस तरीके से इसे फिट कर देना है बोर्ड पे। फिर लेना है हमें ट्रांजिस्टर B C five four seven और इसे दूसरी साइड इस तरीके से लगा देना है बोर्ड में। फिर कैपेसिटर लेना है और इसे इस तरीके से लगाना है। इसका पॉजिटिव आपको ऊपर की साइड रखना है और नेगेटिव नीचे की साइड। अब दोस्तों इस रेड कलर की एलईडी का पॉजिटिव वायर नीचे रखना है और नेगेटिव ऊपर, जैसे कि डायग्राम में है वैसे ही हमें सारे Components लगाने हैं। और रेजिस्टेंस के पॉजिटिव नेगेटिव तो होते नहीं हैं, लेकिन हमें इसे एलईडी के साथ कनेक्ट करना है, तो इसे एलईडी के पास में लगा देंगे, पॉजिटिव वायर के पास। और अब लेंगे बज़र, तो बज़र का पॉजिटिव नीचे रखना है और नेगेटिव ऊपर, क्योंकि इसे हमें एलईडी के साथ कनेक्ट करना है, तो एलईडी के वायर के साथ बज़र भी लग जाएगा आराम से। इसके पास में हमने इसे फिट कर दिया है। तो ये सारे इसके वायर्स हैं। अभी ये सारे वायर्स हमने एक Components के साथ एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर दिए हैं। तो गाइस देखिए, गाइस जो इसका बेस वाला वायर है वो हमने कैपेसिटर के पॉजिटिव में लगाया है, जैसे कि डायग्राम में है वायर, तो इसे पॉजिटिव के साथ अटैच कर दिया। और जो ये एमीटर वाला है वो नेगेटिव के साथ अटैच कर दिया है, जैसे कि डायग्राम में आप देख रहे हो।
और फिर गाइस जो इसका आउट वाला वायर है वो हमने इस कैपेसिटर के पॉजिटिव में लगाना है, तो इसलिए इसका वायर उसकी तरफ मोड़ दिया है। तो गाइस डायग्राम में देखिए एलईडी का नेगेटिव, बजर का नेगेटिव और ट्रांजिस्टर का कलेक्टर, ये तीनों वायर हमने एक साथ यहाँ पे शोल्डर कर दिया है। तीनों एक साथ ला के एक, एक दूसरे के पास और शोल्डर कर देंगे। अब ये रेजिस्टेंस जो है हमें एलईडी के वायर के साथ शोल्डर करना है पॉजिटिव वाले, तो इसका वायर उसकी तरफ झुका देंगे और फिर एलईडी के वायर के साथ यहाँ पे हम इसे शोल्डर कर देंगे। तो देखिए ये शोल्डर हो गया है। अभी गाइस देखिए इसके वायर ये दूसरे वाला वायर हमें शोल्डर करना है रेजिस्टेंस का, तो ये बजर का और रेजिस्टेंस का, फिर सेंसर का आउट यानी ये वाला वायर, ये तीनों वायर हमें एक साथ कनेक्ट करने हैं। तो यहाँ से हमें एक बार लंबा सा कनेक्ट करना पड़ेगा और ये वाला वायर, तो बजर में सबसे पहले शोल्डर करेंगे वायर को, जैसे कि डायग्राम में बजर का पॉजिटिव हमने शोल्डर किया और फिर डायरेक्ट हमने इसे आउट वाले वायर के साथ अटैच कर दिया है। अभी बीच में रेजिस्टेंस लगा हुआ है, तो यहाँ पे इसे वायर को हल्का सा इसका कवर हटा लेंगे और बीच में रेजिस्टेंस के साथ शोल्डर कर देंगे। अब गाइज जो इसका बेस वायर है वो ग्राउंड वाले वायर से अटैच है सेंसर के, तो ये इसका बेस वायर है, ऊपर की साइड रखा है हमने इसे, और जो इसका ग्राउंड है इसके साथ अटैच करना है, तो इसके पास मोड़ दिया है हमने सेंसर का वायर और इसे भी देखिए हमने शोल्डर कर दिया ईजिली। गाइज ये दोनों वायर तो हमने शोल्डर कर दिए हैं, ट्रांजिस्टर का बेस और इसका ग्राउंड, लेकिन इनके बीच में कैपेसिटर का पॉजिटिव वाला वायर भी है, तो पॉजिटिव वायर हमने ऊपर की साइड रख दिया है और अब इसके साथ इसे शोल्डर कर देंगे। तो देखिए इसका एमिटर और पॉजिटिव और ग्राउंड तीनों शोल्डर हो गए हैं। अभी इसका एमिटर वायर कैपेसिटर के नेगेटिव के साथ लगा है और फिर बीच वाले वायर में गया हुआ है सेंसर के। तो ट्रांजिस्टर का और कैपेसिटर का हमने एक साथ अटैच कर दिया है, तो यहाँ पे इन दोनों को शोल्डर कर देंगे। अभी इसे सेंसर के साथ अटैच करने के लिए छोटा सा एक वायर लेके उसके ऊपर शोल्डर कर देंगे और फिर इसके बीच वाले वायर में सेंसर के शोल्डर कर देंगे। तो ये भी कंप्लीट। तो देखिए सारे वायर जो है अटैच हो गए हैं, सब वायर शोल्डर कर दिए हैं हमने, बस पॉजिटिव और नेगेटिव वायर रह गए हैं बैटरी के।
तो बैटरी का जो पॉजिटिव है वो हमें सेंसर के आउट में से मिलेगा, तो सेंसर के आउट में पॉजिटिव लगाएंगे और जो नेगेटिव वायर है कैपेसिटर के नेगेटिव के साथ लगाएंगे। तो दोनों को हमने वायर को वहीं पे लगाया हुआ है और उनके साथ हम शोल्डर कर देंगे, एक को कैपेसिटर के नेगेटिव के साथ और एक को सेंसर के आउट वाले वायर के साथ। तो फाइनली गाइज हमारा Circuit कंप्लीट हो चुका है और अब हम इसमें एक बैटरी लगाएंगे 3.7 वोल्ट की। आप 5 से 9 वोल्ट या 3 वोल्ट जो भी आपके पास हो वो यूज़ कर सकते हो। अभी इसका पॉजिटिव और नेगेटिव Circuit के साथ लगाएंगे। देखिए गाइस बैटरी को कनेक्ट करते ही ये बजर करने लग गया और लाइट भी इसकी जल रही है। अभी एक रिमोट लेंगे सेंसर वाला, कोई सा भी रिमोट आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही मैं बटन प्रेस करूंगा तो ये लाइट बंद हो जाएगी और ये बजर करना बंद कर देगा, और जैसे ही बटन पे से हाथ हटाऊंगा तो ये दोबारा से बजर करने लगेगा। तो जैसे ही कोई ऑब्जेक्ट रिमोट के सामने रखेंगे तो ये बजर करने लग जाएगा और जैसे ही हटाएंगे तो बजर बंद हो जाएगा। गाइस Circuit तो हमने बना लिया है, लेकिन ये सिर्फ Barrier सेंसर की तरह वर्क कर रहा है। तो अब अगर आप चाहते हैं कि ये IR सेंसर की तरह वर्क करे तो आपको ये इस तरीके का एक ऑब्जेक्ट इसके सामने लगाना पड़ेगा, जिससे कि ये जो इंफ्रारेड लाइट है वो सिर्फ आगे से ही कैच करे। क्योंकि गाइस ये सेंसर ऐसा है किसी भी डायरेक्शन से सिग्नल कैच कर लेता है, तो उससे बचने के लिए आपको इस तरीके से इसे रेडी करना पड़ेगा। तो गाइज़ ये टेप के आर पार भी सिग्नल कैच कर लेता है, ब्लैक टेप के आर, आर पार भी। तो इसे आप सिल्वर फॉइल में अटैच कीजिए, लेकिन नीचे से इसके वायर्स को सिल्वर फॉइल के साथ अटैच मत कीजिए, नहीं तो तीनों वायर इसके आपस में मिल जाएंगे। वैसे आप ब्लैक टेप यूज़ कर लीजिए, लेकिन आपको 2-3 बार लपेटनी पड़ेगी। और सामने से इस तरीके का ऑब्जेक्ट लगा देना है जिससे कि ये सिर्फ सामने से ही सिग्नल कैच कर सके। ये एलईडी। तो अभी हम रिमोट लेंगे, बटन प्रेस करेंगे और देखिए सिर्फ सामने से ही सिग्नल सेंस कर रहा है। इधर उधर ले जाएंगे तो नहीं करेगा। अभी रिमोट को मैं अपने हाथ के ऊपर जला रहा हूँ क्योंकि इसके आगे एक I R L E D लगी हुई है। अभी I R L E D की रोशनी मेरे हाथ पे आ रही है और जैसे ही इस सेंसर को पता लगता है कि यहाँ पे I R L E D की रोशनी हो रही है तो ये Circuit काम करने लग जाता है। तो देखिए अभी हम इसे Proximity sensor की तरह यूज़ कर रहे हैं। जैसे ही मैं अपने हाथ को इसके पास ले जाता हूँ तो ये बंद हो जाता है और जैसे ही दूर ले जाता हूँ तो ये जलने लग जाता है। तो गाइज इस तरीके से सेंसर काम करता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को और सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को। और गाइज देखिए 50-70 मीटर तक सिग्नल को कैच कर रहा है। अगर आप इसके रिमोट के आगे Lens लगाएंगे जैसे लेज़र लाइट में होती है तो इसकी लाइट दूर तक जाएगी, तो ये और दूर तक वर्क करेगा अच्छे से बिल्कुल। तो गाइज नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।